समस्कार, Simplified Vedic Astrology Channel में आप सभी दर्शेओं का बेहत स्वागत है 29th of April 2022 में शनीदेव अपना राशी बदल के Aquarius यानि कुंघ राशी में प्रवेश करने वाले है और अगले धाई साल के लिए इस राशी में रहने वाले है तो अगर आप लोग का राशी या फिर लगना अगर कुंघ यानि Aquarius है तो शनीदेव इस पर्टिकुलर 20 साल के टाइमिंग में आपके लाइफ को किस तरह किसे प्रवावित करने वाले है और क्या-क्या घटना है शनीदेव आपके लाइफ में लेके आने वाले है इसके विशय में पूरा डीटेल्स में इस वीडियो में मैं बताने वाली हूँ तो अगर आप लोग मेरे चैनल पे कोई भी नए विवर्स है और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन यानि बेल आइकन को जरूर अन करके रखिए ताकि जब भी मैं कोई भी नया विडियो बनाओ उसका नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुस सके तो चलिए अब हम लोग आज के टॉपिक पर बात करना शुरू गरते है तो ये जो मैं विडियो बना रही हूँ वो विडियो अगर आप लोगो का राशी या फिर अगर आप लोगो का लगना अगर कुंभी यानि अक्वेरियस है तो आप दोनों के लिए ही ये वीडियो जो हे वो ऐ scholar है तो आप लोगों के लिए शनी देव आपके लगना यानि first house पे प्रवेश करने वाले हैं और अगले धाई साल के लिए इस घर में रहने वाले हैं तो first house जो है वो आपके जो health है जो हमारा जो health है हमारा ego, self-esteem हमारे society में name, fame, recognition क्या है इन सारे चीजों को जो है वो first house represent करते हैं यानि दर्शाते हैं तो शनीदेव जब भी आपके first house में आएंगे या फिर किसी भी घर में जाते हैं तो क्यूंकि शनीदेव एक realistic planet है तो वो जिस किसी भी राशी में या फिर घर में प्रवेश करते हैं उस घर से related चीजों के तरफ को reality check-in करवाते हैं तो सबसे पहले शनीदेव आपके health के उपर आपको ध्यान देने में मजबूर करेंगे वो reality check-in करवाएंगे health regarding की आप लोग का health कैसा है अगर आप लोग अब तक बहुत जंक फूड खाते थे बहुत ऑईली फूड खाते हो तो exercise नहीं करते हो ठीक से तो कुछ आप health regarding किसी डॉक्टर के पास जाएंगे consultant लेंगे और अपने health के उपर ध्यान देने में आप लोग मजबूर हो जाएंगे ओके दूसरा जो चीज है वो है first house यानि लगना जो है वो अमारे ego को भी रिप्रेजन करते हैं तो अगर इस वक्त आप लोग अन्नेसेसरी ब को कंट्रोल में रखिए अपने एंगर को कंट्रोल में रखिए हाथ से यादा ego या फिर एंगर और अन्नेसेसरी चीज़ों के उपर अगर आप लोग अपना ego दिखाएंगे लोगों को ज्यादा परेशान करेंगे अगर आपके ego के वैसे तो शनीदेव आपको बहुत कंट्रोल में रखिए अपने गुस्य को इक रखिए और लगना क्योंकि जो है वह हमारे एवरे एसपेक्ट ओफ लाइफ को भी प्रेजन करता है तो इस वज़े से आपको अपने एवरे एसपेक्ट ओफ लाइफ मतलब इंसान के जीवन में जितने भी अलग-अलग जो भी होता है विव फैमिली होता है आपके आगर अगरा आपने के तरफ भी आपको कमिटेड होना परेगा और आपके life से जुरावा हर किसी चीज़ के तरफ आपको commitment लेना पड़ेगा और committed होना पड़ेगा इस वक्त अगर नहीं करेंगे तो उस रिगार्डिंग जिस किसी चीज़ के तरफ आप लोग ध्यान नहीं देंगे उसके तरफ कोई न कोई इशू आएगा इस वक्त साथ ही में अब देखिए क्योंकि first house जो है वह हमारा name fame recognition यानि हमारे face को भी रिप्रेजन करता है तो इस वलते से अगर आप लोग बहुत ज़्यादा मेहनती इंसान है बहुत ज़्यादा अगर आप लोग काम कर रहे थे तो उसकी रिगार्डिंग शनीदेव आपको result देंगे ओके तो अब शनीदेव का जो है वह special तीन तरेकी का दृष्टी होता है शनीदेव का तो शनीदेव जिस किसी भी घर में प्रवेश करते हैं उस घर से लेके आपके तीन नमबर घर, साथ नमबर पर और दस नमबर में अपना घर में अपना दृष्टी डालते हैं और उन घ है वह हमारे competitive skill हमारे कोई भी अगर sports अगर sports field में अगर कोई हो तो sports को भी रिप्रेजन करता है Competitiveness को रिप्रेजन करता है skill of hands and specially third house हमारे communication को रिप्रेजन करता है तो इस वक्त आपके communication में बहुत ज़्यादा harshness आएगा बहुत ज़्यादा coldness आएगा आप लोग बहुत ही cold तरीके से बात करेंगे बहुत straightforward बात करने लगेंगे और आपके बात में बहुत ज़्यादा anger होगा तो अपने communication के तरफ थोर असा ध्यान दीजे क्योंकि आपके communication के वैसे आपके सामने वाले इंसान अनौइड हो सकता है और आपके communication के वैसे क्यूंकि शनीदेव का जो थर्ड दृष्टी है वह बहुत ज़्यादा कार्मिक होता है और थर्ड हमारे फ्रेंड सर्कल को भी रिप्रेजन करता है शोशल मीडिया को भी रिप्रेजन करता है तो स्पेशली आप ध्यान दीजिए जब आप लोग अपने बातों के उपर तब स्पेशली जादा ध्यान दीजिए जब आप लोग अपने फ्रेंड के साथ बात कर रहे हो और सोशल मीडिया में जब आप लोग कुछ पोस्ट कर रहे हो या फिर कोई कुछ पोस्ट के उपर आपके परिकुलर महादशा को भी उस चीज के रिगार्डिंग पर्मिशन देने की ज़रोथ होता है अब श्रीदेव अपने सेवेंथ आस्पेक्ट से आपके सेवेंथ आउस पर दृष्टी डाल रहे हैं तो सेवेंथ जो है वह आपका जो रिलेशन्शिप होता है वह आपके आपके partner के साथ relationship भी हो सकता है और आपके business Partner के साथ relationship हो सकता है या फिर in general other people के साथ अपका बिलेशन्शिप हो सकता है Spe ход वह उसको भी ठाघता है तो इन सभी चीजों के तरफ अपको इन लोगों के तरफ चाहे वो आपका partner, चाहे आपका romantic partner हो, चाहे आपका husband या फिर wife हो, चाहे आपका business partner हो, इन सभी के तरफ आपको बहुत ज़्यादा dutiful, committed and sacrificial होना पड़ेगा, अगर आप लोग business में हो तो business के तरफ आपको ज़्यादा ध्यान देना पड़ेगा, अगर आप लोग married हो, अब त साथी में, 7th house की contract based काम को भी represent करते हैं, तो अगर आप लोग कोई भी contract based कुछ काम कर रहे हो, तो बहुत ध्यान से काम कीजिएगा इस वक्त, और हो सकता है, तो आप लोग किसी से, कोई legal इंसान से आप लोग परामर्ष भी ले सकते हो, जो लोग professional है, इस बारे में जिन को बहुत ज़्यान है, अब शनिदेव अपने 10th aspect, यानि 10th number द्रिष्टी से, आपके 10th house में द्रिष्टी डाल रहे हैं, और इस घर को भी प्रहवित करते हैं, कर रहे हैं, तो 10th house जो है, वो आपका society में name, fame, recognition, आपका work space, आपका actual karma जो है, आपके काम को, आपके work को, और आ इस वक्त, अगर आप लोग ज़्यादा egoistic होंगे, तो आपका जो boss है, वो आपको throw down करेगा नीचे, अगर आप लोग बहुत ही ज़्यादा अच्छे तरह के सहब तक काम कर रहे थे, आप लोग बहुत ज़्यादा honest है, लंबे time तक आप लोग काम करते हो, बहुत ही मेहनत से अपना काम करते थे, तो इस वक्त आपके boss के थ्रू आपको promotion मिल सकता है, नहीं तो आपके boss के थ्रू आपको help and support मिल सकता है, आपके workspace में, आपका name, film, recognition में वृध्धी आ सकता है, इस वक्त, तो शनीदेफ simply कर्मफल दाता है, जो भी अब तक आप लोग कर रहे थे, उसके basis transit क्यों ना हो, चाहे वो Jupiter transit हो, Saturn transit हो, राहु केतु transit हो, Mars transit हो, कोई भी planet का transit क्यों ना हो, वो हमेशा आपके current महादशा और अंतरदशा के basis के उपर ही result देते हैं, तो चाहे कोई भी बड़ा event हो, उसको confirm करने के लिए आपको हमेशा ही महादशा और अंतरदशा Lord को देखने की ज़रूरत होता है, उन लोग का condition देखने की ज़रूरत होता है, especially transit के लिए आपको अश्टगवर्गा स्कोर देखने की भी बहुत ज़रूरत होती है, तो यहाँ पर मैंने जो भी चीज़े कहा है, वो एक जेनरलाइस्ट एनरजी है, जब शनिदेव transit करते हुए आपके लग दिविशनल चार्ट में, बर्ट चार्ट में उन लोग का position कैसा है, specially अस्टगवर्गा स्कोर कितना है, इन सारे चीज़ों के उपर जो है वो depend करेगा, ओके, तो hopefully आप लोग को यह वीडियो अच्छा लगा है, और हाँ, specially एक और बात मैं बोलना भूल गई थी, कि जिन स्पेशली अगर कुंभ राशी है, तो उन लोगों को mental stress आएगा इस वक्त, तो mental stress से बचने के लिए आप लोग meditation कर सकते हो, आपने religion के हिसाब से कोई भी spiritual activity कर सकते हो, और नय तो आप लोग spiritual activity यह सब कर सकते हो, specially हनुमान पूजा भी आप लोग कर सकते हो, या फिर भगवा कुछ से chant कर सकते हो, पर सकते हो, ना तो आप लोग सुन सकते हो, ठीक है, तो यह सब जो है, वो कुछ चीजे है, कुछ generalized remedy है, जो आपके mental stress से आपको मुक्ती देने में आपको help करेगा, ओके, तो hopefully वीडियो आप लोगों का अच्छा लगा है, अगर वीडियो अच्छा लग